क्या आप भी अपने किचन के लिए एक chimney लेने की सोच रहे हैं, पर आप कंफ्यूज हैं कि आपको कितने साइज़, कितने सक्शन पावर और कितने नॉइस लेवल की chimney लेनी चाहिए? तो कोई बात नहीं, क्योंकि आज आपको इस वीडियो में अपने सारे क्वेश्चंस के आंसर ज़रूर मिल जाएंगे। हेलो दोस्तों, आप सबका स्वागत है हमारे चैनल Product Review Hub में। और आज हम आपके लिए 5 best kitchen chimney in India लेके आए हैं, वो भी अंडर 10,000। और दोस्तों, आपको kitchen chimney लेते टाइम कोई कंफ्यूजन ना हो, इसलिए हम आपको हमारी kitchen chimney के बीच कंपैरिजन बताएंगे और इन सभी के बेस्ट Buying Links भी आपको हमारे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएंगे। तो चलिए अब बिना किसी देरी के शुरू करते हैं हमारी वीडियो। तो दोस्तों, हमारी लिस्ट में under 10,000 best kitchen chimney in India है। Elica की 60 सेंटीमीटर chimney, Faber की 60 सेंटीमीटर chimney, BLOWHOT की 60 सेंटीमीटर chimney, KAFF की 60 सेंटीमीटर chimney और INALSA की 60 सेंटीमीटर chimney. तो चलिए अब हम हमारे 5 best kitchen chimney under 10,000 के बीच कंपैरिजन करते हैं। तो सबसे पहले हम इन्हें कंपेयर करते हैं इनके मटेरियल के बेस पे। तो दोस्तों, आपको इन सभी kitchen chimney में स्टेनलेस स्टील का मटेरियल मिलता है। नेक्स्ट हम बात करते हैं साइज़ की। तो दोस्तों, आपको इन सभी kitchen chimney में 60 सेंटीमीटर का साइज़ मिलता है, जो आपके 2 से 3 बर्नर के लिए एकदम परफेक्ट है। पर अगर आपके घर में 4 बर्नर है तो दोस्तों मैं आपको 90 सेंटीमीटर वाली chimney सजेस्ट करूंगी। और दोस्तों, इन सभी chimney के 90 सेंटीमीटर के लिंक भी मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगी, आप वहां जाके चेक कर सकते हैं। नेक्स्ट हम बात करते हैं एयर सक्शन कैपेसिटी की। तो दोस्तों, आपको INALSA की इस chimney में सबसे ज़्यादा सक्शन कैपेसिटी मिलती है। इसमें आपको 1250 क्यूबिक मीटर पर आवर की सक्शन कैपेसिटी मिलती है। वहीं आपको Faber और BLOWHOT की chimney में 1100 क्यूबिक मीटर पर आवर की सक्शन कैपेसिटी मिलती है और KAFF में 1000 क्यूबिक मीटर पर आवर की और Elica की इस chimney में आपको सिर्फ 880 क्यूबिक मीटर पर आवर की सक्शन पावर मिलती है। और दोस्तों, अगर आप इंडियन स्टाइल फूड ज़्यादा बनाते हैं तो आपके लिए ज़्यादा सक्शन पावर वाली chimney एकदम परफेक्ट रहेगी। नेक्स्ट हम बात करते हैं फिल्टर की। तो दोस्तों, आपको Elica की इस chimney में कैसेट फिल्टर मिलता है। वहीं आपको BLOWHOT और KAFF की chimney में बैफल फिल्टर मिलता है।
तो दोस्तों, ये फिल्टर एक जाली की तरह होते हैं। इसमें से जब भी धुआं पास करता है तो उसमें जो भी ऑयल, ग्रीस और पार्टिकल होते हैं ये उसको रिटेन कर देता है। और इस तरीके के फ़िल्टर को आपको मंथ में एटलीस्ट एक बार साफ़ करना पड़ता है ताकि आपकी chimney चोक ना हो जाए। और आपके baffle filter as compare to cassette filter ज़्यादा अच्छे होते हैं।
और दोस्तों, Faber और INALSA की ये chimney आपकी filterless chimney है। इनमें आपको कोई फ़िल्टर नहीं मिलता।
इनमें धुआं सीधे बाहर की तरफ निकल जाता है और आपके चैम्बर में जो भी ऑयल कलेक्ट होता है वो सीधे आपके ऑयल कलेक्टर ट्रे में आ जाता है, जिसे आप बाद में बहुत ईजिली निकाल के साफ़ कर सकते हैं।
नेक्स्ट हम बात करते हैं ऑटो क्लीन टेक्नोलॉजी की। तो दोस्तों, आपको Faber, BLOWHOT और INALSA की इस chimney में ऑटो क्लीन टेक्नोलॉजी मिलती है और बाकी सारी chimney में आपको ऑटो क्लीन टेक्नोलॉजी नहीं मिलती।
नेक्स्ट हम बात करते हैं कंट्रोल टाइप की। तो दोस्तों आपको INALSA की इस chimney में मोशन सेंसर और टच सेंसर मिलता है, वही आपको बाकी सारी chimney में पुश बटन मिलते हैं। नेक्स्ट हम बात करते हैं एलईडी लैंप की। तो दोस्तों आपको Elica और INALSA की इस chimney में एक एलईडी लैंप मिलता है, वहीं आपको बाकी सारी chimney में टू एलईडी लैंप मिलते हैं। नेक्स्ट हम बात करते हैं कि आपकी ये सारी chimney कितनी नॉइज़ प्रोड्यूस करती है। तो दोस्तों आपकी Elica, Faber और BLOWHOT की ये chimney 58 से 60 डेसिबल साउंड प्रोड्यूस करती है फुल पावर पे। वहीं आपकी KAFF की chimney 54 डेसिबल साउंड प्रोड्यूस करती है और INALSA की ये chimney 65 डेसिबल साउंड प्रोड्यूस करती है। नेक्स्ट हम बात करते हैं इंस्टॉलेशन किट की। तो दोस्तों आपको BLOWHOT और INALSA की इस chimney में इंस्टॉलेशन किट मिलती है, बाकी सारी chimney के साथ आपको इंस्टॉलेशन किट नहीं मिलती। नेक्स्ट हम बात करते हैं इंस्टॉलेशन फ़ीस की। तो दोस्तों आपको Elica की इस chimney में सिक्स हंड्रेड रुपीज़ इंस्टॉलेशन और eight hundred rupees installation kit के देने पड़ेंगे। वहीं आपको Faber और KAFF की इस chimney में सिक्स हंड्रेड रुपीज़ इंस्टॉलेशन और twelve hundred rupees installation kit के देने पड़ेंगे। और दोस्तों BLOWHOT के इस chimney में आपको सिक्स हंड्रेड रुपीज़ इंस्टॉलेशन के देने पड़ेंगे और INALSA की इस chimney में आपको फाइव हंड्रेड रुपीज़ इंस्टॉलेशन के देने होंगे। और BLOWHOT और INALSA की chimney के साथ आपको इंस्टॉलेशन किट मिलती है तो आपको उसके चार्जेस नहीं देने पड़ेंगे। पर अगर आपकी किट में सामान कम पड़ जाता है तो आपको एक्स्ट्रा ट्वेल्व हंड्रेड रुपीज़ देने पड़ेंगे। नेक्स्ट हम बात करते हैं वारंटी की। तो दोस्तों आपको Elica और Faber की इस chimney में फाइव ईयर की मोटर और वन ईयर की प्रोडक्ट वारंटी मिलती है और BLOWHOT की इस chimney में आपको सेवन ईयर की मोटर, टू ईयर की ब्लोअर और पीसीबी में और वन ईयर की जनरल वारंटी मिलती है। और KAFF और INALSA की इस chimney में आपको सेवन ईयर की मोटर और टू ईयर की प्रोडक्ट वारंटी मिलती है। नेक्स्ट हम बात करते हैं प्राइस की। तो उसे बताने से पहले मैं आपको बता दूं, इन सब के प्राइस चेंज होते रहते हैं, तो लेने से पहले एक बार एग्जैक्ट प्राइस डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक में जाके ज़रूर चेक कर लें। पर इस टाइम आपको अमेज़ोन पे Elica की ये chimney five thousand eight hundred rupees में मिल जाएगी, Faber की nine thousand nine hundred ninety nine rupees में, BLOWHOT की eight thousand one hundred twenty two rupees में, KAFF की eight thousand nine hundred ninety rupees में और INALSA की ये chimney आपको नाइन थाउजेंड टेन रुपीज़ में मिल जाएगी। तो दोस्तों आज की वीडियो में बस इतना ही। हमारे सारे best kitchen chimney in India under ten thousand के Buying Links आपको हमारे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएंगे। और दोस्तों अगर आपको 90 सेंटीमीटर की chimney चाहिए तो इन सभी मॉडल के लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगी। और आपको इनमें से कौन सी kitchen chimney पसंद आई वो भी मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताना। और अगर आपको हमारी वीडियो यूज़फुल लगी तो please like, share and subscribe my channel and press bell icon. और मैं मिलती हूँ आपको किसी नई वीडियो में किसी नए प्रोडक्ट के रिव्यू के साथ।